आज की इस वीडियो में हम जॉन मिल्टन की पोएम पैराडाइज लॉस्ट की बुक वन को डिस्कस करने जा रहे हैं। और इससे पहले हमने जॉन मिल्टन को प्यूरिटन एज में डिस्कस किया था, लेकिन हमने पैराडाइज लॉस्ट का कहीं भी जिक्र नहीं किया। ये एक एपिक पोएम है और एपिक पोएम ऐसी पोएम को कहते हैं कि जिसमें God, Satan, good angel, bad angel, Adam, Eve या फिर सुपर नेचुरल एलिमेंट्स का जिक्र देखने को मिलता है। ये पोएम जॉन मिल्टन ने तब लिखी जब चार्ल्स वन का बेटा चार्ल्स टू किंग बना। इस पोएम को John Milton man first disobedience से स्टार्ट करता है, यानी पहला ऐसा मौका कि जिसमें इंसान ने गॉड की बात को डिसओबे किया और इसका अंजाम भी इंसान के लिए बुरा होगा। पहली लाइन में जॉन मिल्टन कहता है कि इंसान ने फ्रूट ऑफ नॉलेज को खा लिया कि जिससे गॉड ने मना किया था खाने को, और ये फ्रूट फॉरबिडन ट्री पर लगा हुआ था। अब ये ट्री किस चीज़ का ट्री था किसी को नहीं पता। उस पर एप्पल है, बनाना है, मैंगो है, किसी को भी नहीं पता। बस इतना पता है कि वो फ्रूट ऑफ नॉलेज है। और इस स्टोरी में दरअसल फॉल ऑफ मैन की बात हुई है कि किस तरह गॉड एडम और ईव को जन्नत से निकाल देता है और फिर वो दुनिया में आकर मुश्किल ज़िंदगी गुजारने लगते हैं। जॉन मिल्टन इस पोएम को लिखने से पहले अपनी गॉडेस ऑफ पोएट्री से दुआ करता है कि वो इस पोएम को लिखने में उसकी मदद करे, और इस गॉडेस ऑफ पोएट्री को यूरेनिया कहा जाता है, यानी इस म्यूज़ का नाम, इस गॉडेस का नाम यूरेनिया है। ये यूरेनिया वो यूरेनिया नहीं कि जिसने बाइबल लिखी, बल्कि ये यूरेनिया एस्ट्रोलॉजी की देवी है और उनसे भी ज़्यादा पावरफुल है। अब मिल्टन यूरेनिया ऑफ एस्ट्रोलॉजी से हेल्प मांग रहा है कि वो ये पोएम लिखने में उसकी मदद करे। एडम एंड ईव को जन्नत से निकालने के बाद सफरिंग और डेथ को फेस करना होगा। डेथ और सफरिंग को फेस करने के बाद एक ग्रेटर मैन आएगा जो पूरी दुनिया को इस चीज़ से बचाने के लिए सेक्रीफाइस करेगा, और वो ग्रेटर मैन जीसस यानी हज़रत ईसा हैं। इसके बाद मिल्टन हमें इस कहानी के मेन हीरो से मिलवाता है, यानी सैटन। वैसे तो ये विलन है, लेकिन जॉन मिल्टन ने इसे हीरो की तरह प्रेजेंट किया है। हमने वीडियो के स्टार्ट में मैन्स फर्स्ट डिसओबीडियंस पढ़ा, लेकिन मैन से भी पहले डिसओबीडियंस सैटन ने किया था गॉड के ख़िलाफ़। सैटन जो अभी हेल में रह रहा है अपने साथियों के साथ, वो शुरू से हेल में नहीं रहता था, बल्कि वो इससे पहले हेवन में रहता था। हेवन में उसने अपने कुछ साथियों से मिलकर गॉड के ख़िलाफ़ एक जंग लड़ी, जिसे सिविल वार कहा गया। इस वार में सैटन डिफीट हुआ और गॉड को विक्ट्री मिली। गॉड ने सैटन और उसके साथियों को हेवन से निकाल दिया। जब गॉड ने सैटन और उसके साथियों को जन्नत से बाहर निकाला तो वो एक गड्ढे में गिरते गए और वो नौ दिनों तक उसी गड्ढे में गिरते चले गए। नौ दिन में उस गड्ढे में गिरने के बाद वो हेल में गिर गए।
और इसी हेल को भी गॉड ने ही बनाया था। वो पहले नौ दिन तक तो गिरते रहे और फिर जब वो हेल में गिर गए तो उसके बाद भी नौ दिनों तक उन्हें होश नहीं आया, वो बेहोश पड़े रहे। इसके बाद सीन चेंज होता है और सैटन सो रहा है। वो एक लेक में, हेल की एक लेक है जिसमें लावा निकल रहा है, उसी में सो रहा है। सैटन के पास उसका एक साथी बेल्जिबब भी होता है। बेल्जिबब उसका राइट हैंड, उसका कमांडर है। अब ये दोनों सैटन और बेल्जिबब उसी लेक में सो रहे हैं पीठ के बल, और दोनों में कोई बात भी नहीं हो रही, यानी हर तरफ मुकम्मल साइलेंस है। अब सैटन बोलता है और वो इस साइलेंस को तोड़ता है। सैटन को दरअसल दुख है कि हम हेवन में क्या होते थे और अब क्या से क्या हो गए। उसे इस चीज़ का तो दुख है, लेकिन उसे इस चीज़ का अफसोस बिल्कुल नहीं है कि उन्होंने गॉड के ख़िलाफ़ जंग की। वो अभी भी इस चीज़ पर रिपेंट नहीं कर रहा। उसके दिल में गॉड के ख़िलाफ़ लड़ने का कोई मलाल नहीं। वो कहता है जो हमने किया सही किया, और सैटन कभी भी गॉड का नाम नहीं लेता। अब जॉन मिल्टन बताता है कि सैटन का साइज़ एक वेल मछली जितना है। अब इसके बाद सैटन अपने पर खोलता है और वो एक ड्राई लैंड की तरफ जाता है। उसे अभी भी तमन्ना होती है कि वो किसी तरह हेवन में चला जाए। और इसके बाद सैटन ख़ुद को तसल्ली देते हुए कहता है कि ये तो दिमाग की बात है कि वो हेवन को हेल बना दे और हेल को हेवन बना दे। और सैटन कहता है कि हेवन में नौकर बनने की बजाय वो हेल का किंग बनना ज़्यादा पसंद करेगा। सैटन के पास एक एक्स्ट्रा स्किल होती है कि वो कोई भी शक्ल अपना सकता है, किसी भी शक्ल में ख़ुद को चेंज कर सकता है। और अभी भी सैटन गॉड के ख़िलाफ़ जंग की तैयारी में लगा हुआ है। तभी उसे पता चलता है कि गॉड ने एक नई स्पीशी बनाई है, यानी इंसान। और अब वो इंसान को यूज़ करके गॉड के ख़िलाफ़ इनडायरेक्टली लड़ाई लड़ता है। अपने मकसद में कामयाब होने के लिए वो कई बार कोशिश करता है कि हेवन में एंटर हो सके, लेकिन वो नहीं हो सकता। फिर उसके बाद ये स्नेक की शक्ल अपनाता है और स्नेक की शक्ल में वो हेवन में एंटर हो जाता है। और वो सबसे पहले ईव के पास जाता है। जब वो ईव के पास जाता है तो ईव हैरान हो जाती है कि एक स्नेक कैसे बोल सकता है, क्योंकि ये दोनों आपस में बातचीत करने लगते हैं। तो सैटन उसे बताता है कि उसने फॉरबिडन ट्री का फ्रूट खाया, जो फ्रूट ऑफ नॉलेज है, और उसे खाने से उसे बहुत ज़्यादा पावर मिली है। और वो ईव को भी बोलता है कि तुम फॉरबिडन ट्री के फ्रूट ऑफ नॉलेज को खाओ ताकि तुम्हें भी पावर मिले, और गॉड ने तुम्हें इसलिए मना किया है खाने से कि तुम कहीं गॉड के बराबर ना हो जाओ। ईव उसकी बातों में आ जाती है और वो फॉरबिडन ट्री का फ्रूट ऑफ नॉलेज खा लेती है। इसके बाद एडम भी आ जाता है और वो ये फ्रूट ऑफ नॉलेज एडम को भी देती है कि तुम भी इसे खाओ। हालांकि एडम को पता होता है कि इसको खाने से ज़्यादा रिएक्शन आएगा, यानी गॉड नाराज़ हो जाएंगे, लेकिन वो फिर भी खा लेता है क्योंकि उसे ईव से बहुत ज़्यादा मोहब्बत होती है। फ्रूट ऑफ नॉलेज को खाने के बाद अब सिन और डेथ का कंसेप्ट सामने आता है, क्योंकि इससे पहले कोई सिन नहीं था। अगर कोई सिन था तो वो सबसे पहले सैटन ने कमिट किया, लेकिन अब इंसान ने भी इसके बाद सिन कमिट कर लिया। वो दोनों फल खाने के बाद लस्ट का शिकार हो गए। इसके बाद गॉड को गुस्सा आ जाता है क्योंकि उन्होंने फ्रूट ऑफ नॉलेज को खाने से मना किया था, लेकिन एडम और ईव ने गॉड की बात नहीं मानी और सेटन की बात मानी, तो गॉड उन्हें पनिश करने के लिए ज़मीन पर भेज देता है। और यहाँ पे हमारी बुक वन एंड हो जाती है।